कनाडा में भारतीय छात्रों की संख्या बढ़ी है, ऐसे में जाहिर है कि यहाँ देश में भी तनाव बढ़ा हुआ है परिवारों का, माता-पिताओं का। साल 2022 में अगर हम आंकड़े देखें तो छात्र वीज़ा पर कुल आठ लाख सात हज़ार सात सौ पचास छात्र जो थे दुनिया भर के वो कनाडा गए थे और अंतर्राष्ट्रीय छात्रों में भारत के छात्रों की संख्या तीन लाख उन्नीस हजार के करीब थी। और कनाडा में स्टडी परमिट पर जो छात्र गए हुए थे वो थे करीब 5,51,405 और इनमें भारतीय छात्रों की जो संख्या थी वो थी दो लाख छब्बीस हजार चार सौ पचास, यानी कि 41% जो थे स्टडी परमिट पर वो भारतीय छात्र थे। और इस साल के आंकड़ों पर अगर नज़र डालें, साल 2023 पहली छमाही में आए वहाँ पर जो अंतर्राष्ट्रीय छात्र हैं जो पहुँचे थे पढ़ने के लिए वो चार लाख चौंतीस हज़ार के करीब करीब थे और उसमें भारतीय छात्रों की संख्या एक लाख पचहत्तर हज़ार के करीब करीब थी, यानी कि चालीस फीसदी। तो पहली जो छः महीने थे उसमें दूसरे स्थान पर नाइजीरिया के छात्र थे और पहले स्थान पर भारत के छात्र। तो क्या इस वक्त जो परिवार यहाँ देश में हैं और जिनके बच्चे कनेडियन यूनिवर्सिटीज़ में पढ़ रहे हैं उनको तनाव लेने की ज़रूरत है, परेशान होने की ज़रूरत है, क्या कह रही हैं वहाँ की यूनिवर्सिटीज़, इसी को समझने के लिए दो खास मेहमान हमारे साथ हैं। आदर्श खंडेलवाल हैं सीईओ कॉलेजिफाई के और डॉक्टर संजय कुमार संस्थापक हैं सोहम के। आप दोनों का स्वागत है NDTV India में। आदर्श, मैं अगर आपसे शुरू करूं, बहुत सारे माता-पिता जो हमें इस वक्त सुन रहे हैं उनको आप किस तरह से भरोसा दे सकते हैं? आप लगातार संपर्क में हैं यूनिवर्सिटीज़ के, छात्रों के, स्थिति वहां पर सामान्य है, घबराने की बात कुछ नहीं है।
जी बिल्कुल, स्थिति फिलहाल समान है। स्टूडेंट्स अभी पहुंचे ही हैं, जो इस फॉल इनटेक के बच्चे जो पहुंचे हैं, एंड वहां पे एज सच कहीं कोई प्रॉब्लम नहीं अभी नोट हुआ है। गवर्नमेंट ने अपने ओर से एक वेबसाइट भी uh, चला रखा है जिसको मदद dot G O V dot I N हम बोलते हैं, एंड कोई भी स्टूडेंट्स को अगर कहीं किसी तरीके की परेशानी है तो वहाँ इमीडिएट असिस्टेंस मिल रहा है। एम्बेसी लगातार टच में है। तो कहीं कोई पैनिक सिनारियो स्टूडेंट्स के लिए इसलिए नहीं है क्योंकि कनेडियन गवर्नमेंट को बहुत बड़ा योगदान है Indian students का। वहां की इकोनॉमी में हमारे बच्चे पांच गुना ज्यादा फीस दे के पढ़ रहे हैं और बहुत जरूरी है कनेडियन गवर्नमेंट को ये सिनारियो में प्रोटेक्शन और एक कंफर्टेबल सिनारियो प्रोवाइड करने का। जो भी लेटेस्ट डिप्लोमेसी सिनारियोज चल रहा है ये फिलहाल काफी कंसर्न हमें राइज करता है क्योंकि भाई बच्चे आज के दिन में पढ़ाई करने जाते हैं, वहां करियर बनाने जाते हैं, पांच गुना ज्यादा फीस देते हैं, तकरीबन चालीस परसेंट आंकड़े हमारे बच्चों का वहां फ्यूचर देखा जा रहा है। तो एज ऑफ now हमें ये भरोसा दिलाया जा रहा है यूनिवर्सिटीज रिप्रेजेंटेटिव से भी कि ध्यान पूरे तरीके से कॉलेज और योग सारी सहायता मिलेगी और कहीं कुछ पैनिक का सिनारियो नहीं दिख रहा है।
जी, जो न्यू एडमिशन्स को लेकर सबमिशंस होंगे और जो दाखिलों की बात होगी, संजय, क्या इस पर किसी तरह का असर आप देख रहे हैं, ये जो स्टैंड ऑफ हो रहा है डिप्लोमेटिक फ्रंट पर दोनों देशों के बीच?
धन्यवाद सिक्ता। ये मुझे ऐसा लगता है कि डेफिनेटली असर पड़ेगा। अभी ये बिल्कुल तात्कालिक है, अभी कहना आ, मुश्किल होगा कि अभी ये जो भी डेवलपमेंट्स हुए हैं तीन चार दिनों में ही हुए हैं। बट मुझे ऐसा लगता है कि पेरेंट्स के दिमाग में ये तो जरूर आएगा कि कनाडा अभी जिस वक्त से गुजर रहा है, कनाडा और इंडिया का रिलेशनशिप, वैसे में बच्चे को बच्चों को वहाँ भेजना ठीक रहेगा या नहीं रहेगा। अभी भी जो बच्चे हैं उनके जो पेरेंट्स हैं वो भी बड़े चिंतित हैं। मतलब जैसा इन्होंने बताया कि ऐसी कोई चिंता की बात नहीं है, लेकिन पेरेंट्स और जो बच्चे हैं, बच्चे तो वहाँ पे निफिक्र होके पढ़ रहे हैं जैसा हमें समझ में आ रहा है, कैंपस में कोई प्रॉब्लम नहीं है जो हमें सुनने को आ रहा है। बट जो पेरेंट्स हैं उनमें जरूर चिंता का विषय है और मुझे लगता है कि जो नए एनरोलमेंट के लिए जो भी करेंगे उसमें गिरावट आ सकती है अगर ये रिलेशनशिप आने वाले समय में, क्योंकि ये पिक टाइम है अभी एप्लीकेशन का, मतलब दिसंबर के एंड तक में जो भी बच्चे डिसाइड करेंगे तो उनके लिए कंट्रीज डिसाइड करना बड़ा बहुत ही अहम होता है कि किस कंट्री में वो जाना चाहते हैं। और जब कंट्री का चयन करते हैं लोग तो ये सब जरूर देखते हैं कि वहाँ पे कॉलेजेस कैसे हैं, कितना पैसा खर्च आएगा। यूएस के बजाबते कनाडा को फायदा इसलिए मिल रहा था क्योंकि अंडर ग्रेजुएट में भी भेजने में थोड़ा कम खर्च आता है, लगभग पचास लाख का चार साल में अगर खर्च देखे तो। बट जो जियो पॉलिटिकल सिचुएशन है ये भी बहुत मैटर करता है। जैसे आप देखें जब यूक्रेन के समय में जब जब सिचुएशन खराब हुई वहां पे वॉर के बाद, तो सारे बच्चे वापस आ गए। तो ये जियो पॉलिटिकल सिचुएशन से बहुत ही असर पड़ता है एजुकेशन में, एजुकेशन का जो इनटेक है। तो यहाँ से जो बच्चे जाने में जो तय कर रहे होंगे वो डेफिनेटली कहीं ना कहीं सोचेंगे, और ये बड़ा पिक समय है, अभी ही बच्चे फॉर्म भरते हैं, तो मुझे लगता है कि ऐसा असर पड़ेगा अगर ये सिचुएशन इम्प्रूव नहीं किया तो।
जी जी, कुछ ऐसी भी खबरें आई थी जो कॉन्फ्रेंस हुआ था आदर्श जो हैदराबाद में, जहां पर कनेडियन यूनिवर्सिटीज़ ने पार्टिसिपेट किया था, तो एक तरह से सतर्कता बरतने की बात की थी, ने एडमिशन्स पर भी उन्होंने कुछ कमेंट किए थे। तो क्या इसको लेकर भी हमें कुछ समझना चाहिए कि जो यूनिवर्सिटीज़ आई थी यहाँ भारत में, वो जो बात कहकर गई हैं?
देखिए, आज कुछ ऐसा न्यूज़ आया तो था कि उन्होंने मार्च इंटेक के बच्चों को सावधानी परखने की they have given the information कि भाई जो मार्च के इंटेक हैं और वीज़ा प्रोसेसेस में हो सकता है डिले हो, लेकिन देखिए ये सारा अभी स्पेकुलेशन है और uh, फिलहाल एज ऑफ now हमें कहीं कुछ प्रॉब्लम सिनारियो उत्पन्न होते हुए नहीं दिख रहा है।
और गोइंग फॉरवर्ड हम डेफिनेटली ये तो एज एजुकेशन कंसल्टेंट्स बोल सकते हैं कि इम्पैक्ट बढ़ेगा। बच्चे जो सिनारियोज में एप्लीकेशन भर रहे हैं उनसे उनके माता पिता ऑलरेडी कनाडा में डिसीजन ले रहे हैं कि हम यूरोप चले जाएं, हम सिंगापुर चले जाएं, हम ऑस्ट्रेलिया चले जाएं। तो कहीं ना कहीं कनेडियन वीजा जो भी जो प्रोसेस है, देखिए ये पूरी तरीके से फुल फुल प्रूफ प्रोसेस नहीं है। ये पूरा एक साल का फीस मांग लेते हैं कि भाई बच्चों को गारंटी आप गारंटी वीजा मिलने के लिए आप एक साल का पूरा फीस जमा कराएं। ये सब प्रोसेस इनका कहीं ना कहीं बहुत फ्लॉ है मेरे हिसाब से। ये जो भी सिनारियो है और जिस तरीके का एडमिशन सिनारियो कनाडा ने एजेंट मॉडल में खड़ा कर रखा है, तकरीबन पंजाब में दस हजार एजेंट्स को बिठा रखा है बच्चों को समझाना और दाखिला कॉलेज में कराने का, और बहुत तरीके के स्कैम्स हो रहे हैं इस सिनारियो में।
जी जी
अभी रिसेंटली जो इंडियन 700 बच्चों को यूनिवर्सिटी में वहां पीआर डिनाई हो गया और जिससे सारा का सारा प्रोटेस्ट हुआ, तो कहीं ना कहीं कैनेडियन गवर्नमेंट को ये सारी पॉलिसीज, इनके वीजा प्रोसेसेस बहुत कुछ ग्रे एरिया में है और बहुत जरूरी है कि ये सारे सुविधाओं को सही तरीके से रीलुक किया जाए।
जी, एक तरह से स्ट्रीमलाइन करने की भी ज़रूरत है जो आप कह रहे हैं आदर्श। एक आखिरी सवाल संजय, आप वहाँ पर भी बच्चे पढ़ रहे हैं और वहाँ से आप लोगों को किस तरह का फीडबैक मिल रहा है? क्या वहाँ पर स्थिति सामान्य है, क्या वो घबराए हुए हैं? जिस तरह से यहाँ पर पंजाब से लगातार जो पेरेंट्स के, परिवारों के रिएक्शन आ रहे हैं, जहाँ से ज़्यादातर बच्चे पढ़ने जाते हैं, उनमें थोड़ा सा तनाव है, लेकिन बच्चों की तरफ से क्या रिएक्शन है? यूनिवर्सिटी में सब कुछ ठीक है वहाँ?
आई थिंक अभी बच्चों के लेवल पे कोई टेंशन नहीं है, बच्चे मस्त होके अपना क्लासेस कर रहे हैं जो हमें खबर मिल रही है, और उनको यूनिवर्सिटीज़ के तरफ से भी कोई एडवाइजरी नहीं जारी किया गया है, और जो भी एडवाइजरी जारी किया गया है वो भारत सरकार की तरफ से किया गया है, इंडियन कम्युनिटी के लिए, स्टूडेंट्स के लिए। तो वहाँ के यूनिवर्सिटी अभी इसे सामान्य तौर पे ले रहे हैं, क्योंकि यूनिवर्सिटी अगर अभी पैनिक क्रिएट करेंगे तो अभी फॉर्म भरने का सीजन है, उनके लिए बहुत ही मुश्किल समय आ, आ सकता है, इसलिए वो भी बहुत ही फूंक फूंक के कदम रखेंगे कोई भी एडवाइजरी इशू करने के पहले। लेकिन हाँ, ये जरूर है कि जिस तरीके का वहाँ पे कि जिस तरीके की नारेबाजी वहाँ की जा रही है कि इंडियंस जो है कनाडा छोड़ो, और बहुत तरह की चीजें जो हमें मीडिया में देखने को मिल रहा है, सुनने को मिल रहा है, वो बड़ा डिस्टर्बिंग है।
जी
मतलब वो वहाँ के स्टूडेंट्स के लिए, वहाँ के यूनिवर्सिटीज के लिए, वहाँ के इकॉनमी के लिए, और खास करके जो बच्चे यहाँ से गए हुए हैं उनके लिए चिंता का विषय तो है ही। लेकिन अभी स्थिति सामान्य है, सो फार अभी कोई टेंशन नहीं है।
जी, तो आप दोनों ही आश्वस्त कर रहे हैं कि अभी वहाँ पर स्थिति सामान्य है, तनाव लेने की ज़रूरत नहीं है, बच्चे वहाँ सुरक्षित हैं और क्लासेस एज यूजुअल वहाँ चल रही हैं।
जी जी बिल्कुल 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 बिल्कुल।
बहुत शुक्रिया। बिल्कुल, बहुत शुक्रिया आदर्श और संजय इस चर्चा में शामिल होने के लिए।